नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पर। और इस चैनल के ऊपर हमने कुछ दिन पहले एक वीडियो दिखाई थी, जिस वीडियो में हमने बताया था कि किस शहर में अपने देश यानी भारत के किस शहर में केंद्रीय कर्मचारी को कितना कितना वेतन का रूप में जो मकान किराया भत्ता HRA किस किस शहर में कितना कितना मिलता है, वो इस वीडियो के माध्यम से बताया था। आज हम इस वीडियो के माध्यम से चर्चा करेंगे कि जो मकान किराया भत्ता है यानी HRA की दरें क्या हैं और किन किन शर्तों पर और किन किन पोजीशन में कितना कितना HRA मिलता है। अब बात करते हैं मकान किराया भत्ता की दरें की, जो कि आपकी वीडियो स्क्रीन पर है। पूरे शहरों का वर्गीकरण एक्स, वाई और जेड श्रेणी के मुताबिक कर रखा है। तीन प्रकार के शहर हैं जो श्रेणी एक्स, वाई और जेड में आते हैं। जो शहर एक्स श्रेणी के हैं उनमें मूल वेतन का 24% आपको मकान किराए भत्ते के रूप में मिलता है, और जो वाई श्रेणी के हैं उनमें मूल वेतन का 16% मूल वेतन होता है जो आपकी बेसिक पे होती है। और जेड श्रेणी के जो जेड कैटेगरी के वर्गीकरण किया हुआ है जिन शहरों का, जो और जेड श्रेणी में रखा है, उनमें मूल वेतन का 8% आपको मकान किराया भत्ता मिलता है। मकान किराया भत्ता एक्स वाई जेड श्रेणी शहरों के लिए क्रमशः चौवन सौ और छत्तीस सौ रुपये और अठारह सौ रुपये अठारह सौ रुपये से कम नहीं होगा। यानी कोई भी श्रेणी का शहर है, चाहे जेड श्रेणी का शहर है, वहाँ अठारह सौ रुपये से कम से कम आपको HRA मिलेगा। वाई श्रेणी का है तो कम से कम छत्तीस सौ रुपये HRA मिलेगा, और जो एक्स श्रेणी के शहर हैं वहाँ आपको चौवन सौ रुपये आपको HRA मिलेगा। इस प्रकार ये दरें हमने पिछली वीडियो में भी आपको दर्शाई थी। और अब आपको बताएंगे कि जो मकान किराया भत्ते के लिए जो सामान्यतः निर्देश हैं, सिद्धांत हैं, वो आपकी वीडियो स्क्रीन पर अब हैं। उन सिद्धांतों के मुताबिक ही आपको HRA यानी मकान किराया भत्ते के रूप में मिलता है। जो सामान्य सिद्धांत है, मकान किराया भत्ता मूल वेतन के संदर्भ में दिया जाता है। विशेष वेतन, व्यक्तिगत वेतन आदि को बेसिक पे में शामिल नहीं किया जा, जाता, जिसको जोड़कर आपको HRA मिले। पुनर्नियोजित पेंशन भोगियों के मामले में गैर उपेक्षित पेंशन का भाग वेतन की कुल अधिकतम सीमा के अधीन वास्तविक वेतन के साथ जोड़ा जाएगा। इसी प्रकार जो तीसरा सिद्धांत है, कार्यस्थल यानी कि आपका वर्किंग स्टेशन के संबंध में मकान किराया भत्ता क्या स्थिति रहती है। आवास स्थल पर आवास स्थल का विचार किए बिना कार्यस्थल के संबंध में आपको मकान किराया भत्ता स्वीकार्य होगा। यानी आप जिस स्टेशन पर आप काम कर रहे हैं उस स्टेशन का जो भी रेट आपका, चाहे वो एक्स श्रेणी का है, वाई का है या जेड श्रेणी का है, उस पर जो आपको इंटाइटलमेंट है HRA की वो आपको मिलेगा। और जो चौथा सिद्धांत की बात करें, छुट्टी और अवकाश के दौरान आपको HRA मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है।
यह अध्ययन छुट्टी यानी आपकी जो स्टडी लीव है, शिशु देखभाल छुट्टी, चाइल्ड केयर लीव सहित सभी प्रकार की छुट्टियों के दौरान और विश्राम अवकाश के दौरान भी HRA स्वीकार्य रहेगा। यह छुट्टी विश्राम अवकाश के पहले 180 दिन के लिए छुट्टी पर जाने से पहले स्वीकार्य दर पर आपको देय मिलता रहेगा। इस अवधि के बाद निर्धारित प्रमाण पत्र प्रस्तुत करके आप HRA का दावा कर सकते हैं, यानी क्लेम कर सकते हैं। इस संबंध में सत्ताईस आठ दो हज़ार बारह की रूलिंग है जो आप सर्च करके देख सकते हैं। बात करते हैं पाँचवें जो मूल सिद्धांत है, चिकित्सा प्रमाण पत्र सहित छुट्टी जो लेते हैं आप चिकित्सा प्रमाण पत्र के आधार पर, तब आपको HRA मिलेगा या नहीं मिलेगा। आठ माह तक भत्ता स्वीकार्य है, यानी HRA आपको यदि आप चिकित्सा प्रमाण पत्र सहित छुट्टी लेके जाते हैं तो आपको आठ महीने तक लगातार HRA मिलता रहेगा। इस अवधि के बाद नियंत्रण अधिकारी भत्तों के भुगतान का निर्णय लेंगे, बशर्ते कि अपेक्षा प्रमाण पत्र प्रस्तुत किया जाएगा। अब जो छठा सिद्धांत है, यदि कर्मचारी छुट्टी के बाद कार्य ग्रहण नहीं करता, यानी छुट्टी चला जाता है और उसके बाद ड्यूटी ज्वाइन नहीं करता, तो उस स्थिति में क्या रहेगा HRA का? यदि यह अमान्यकरण मृत्यु के कारण है तो छुट्टी की अवधि हेतु भुगतान किया जा गया मकान किराया भत्ता वसूल नहीं किया जाएगा, वापस नहीं किया जाएगा। त्याग पत्र के मामले में त्याग पत्र स्वीकार करने से पूर्व वसूली की जाएगी। इसी प्रकार जो सातवां मूल सिद्धांत है, सेवानिवृत्ति पूर्व छुट्टी, यानी जब आपकी सेवानिवृत्ति होती है, रिटायरमेंट होती है, उससे पहले आप छुट्टी पे चले जाते हैं, तब क्या होगा, HRA मिलेगा या नहीं मिलेगा। निर्धारित प्रमाण पत्रों की प्रस्तुति करने पर आपको यह HRA स्वीकार्य रहेगा। अब बात करते हैं निलंबन यानी सस्पेंशन के दौरान HRA मिलेगा या नहीं मिलेगा। बात इस सिद्धांत के अनुसार पहले 180 दिन यानी 180 दिन होते हैं छः महीने, यानी सस्पेंशन होने के बाद जो पहले छः महीने होते हैं उस अवधि के बाद छः महीने की अवधि तक तो आपको ऑटोमेटिकली स्वीकार्य रहेगा, सैंक्शन रहेगा HRA, और उसके बाद अवधि के बाद आपको अपेक्षित प्रमाण पत्र हैं जो वो प्रस्तुत करने पर ही आपको भुगतान किया जाएगा। अब बात करते हैं कार्य ग्रहण काल के दौरान जब आप ट्रांसफ़र हो जाते हैं और ट्रांसफ़र होकर दूसरी जगह कार्य ग्रहण करने जाते हैं, यानी जर्नी पीरियड की बात कर रहे हैं यहाँ, पुराने स्टेशन के समान जो दरें रहेंगी उसके मुताबिक आपको HRA मिलता रहेगा। यानी ट्रांसफ़र होने से पहले जिस स्थान पर आप ड्यूटी कर रहे हैं और उस ड्यूटी करने वाले स्थान पर आपको जो भी HRA इंटाइटल था वो आपको मिलता रहेगा।
अस्थायी स्थानांतरण के दौरान आपको HRA मिलेगा या नहीं मिलेगा, उसकी क्या स्थिति रहती है। अस्थायी टेम्परेरी ड्यूटी, टेम्परेरी जो ट्रांसफ़र की जाती है उसके दौरान यानी कि पुराने स्टेशन में लागू दरें नब्बे दिन तक स्वीकार्य रहेंगी। जो पुराने स्टेशन पर आप या सपोज करो आपकी टेम्परेरी ट्रांसफ़र कर दी जाती है और टेम्परेरी ट्रांसफ़र करने के बाद आप नए स्टेशन पर ज्वाइन करते हैं, यानी जो आप पुराने स्टेशन पर नब्बे दिन तक HRA ले रहे थे वो आपको स्वीकार्य रहेगा, यानी कि तीन महीने तक, और इसकी अवधि के पश्चात नए स्टेशन पर जो लागू दरें होंगी उसके मुताबिक आपको HRA मिलेगा। अब बात करते हैं ग्यारहवें जो सिद्धांत है, एक वर्ष तक विदेश में प्रतिनियुक्ति के दौरान, प्रतिनियुक्ति होता है डेपुटेशन, इसके दौरान आप क्या HRA मिलेगा या नहीं मिलेगा। बात करते हैं मुख्यालयों के लिए लागू दरों पर स्वीकार्य है, मुख्यालयों के लिए लागू दरें पर स्वीकार्य है। यदि प्रतिनियुक्ति की अवधि एक वर्ष से अधिक होती है तो यदि परिवार मुख्यालय पर रहता है तो प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने पर भत्ता आहरित किया जा सकता है, यानी आपको जो डेपुटेशन है उसके दौरान भी आपको HRA मिल सकता है। अब बात करते हैं जो अगली कंडीशन है जो आपकी वीडियो स्क्रीन पर भी है, भारत में प्रशिक्षण के दौरान क्या रहेगा। यदि आप भारत में किसी ट्रेनिंग के लिए जाते हैं तो आपको HRA मिलेगा या नहीं मिलेगा। यदि महंगाई भत्ता आहरित नहीं किया गया हो, मुख्यालय के स्टेशन, जो मुख्यालय के स्टेशन के लिए लागू दरों या प्रशिक्षण स्टेशन के लिए लागू दरों पर जो भी अधिक होगा, जो भी अधिक अनुकूल होगा वो स्वीकार्य रहेगा आपको। यदि महंगाई भत्ता आहरित किया गया हो, केवल मुख्यालय के लिए लागू दरों पर स्वीकार्य है, भले ही 180 दिन के बाद की अवधि हेतु कोई महंगाई भत्ता आहरित नहीं किया गया है, तो इस प्रकार आपको प्रशिक्षण के द्वारा HRA मिलता रहेगा। बात करते हैं तेरहवां जो मुख्य सिद्धांत है HRA का, विदेश में प्रशिक्षण के दौरान आपकी क्या स्थिति रहेगी। मुख्यालय के लिए लागू दरों पर प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने पर स्वीकार्य रहेगा, यानी प्रशिक्षण पर रहने के, प्रशिक्षण यानी ट्रेनिंग पर रहने के दौरान और उसके बाद ली गई छुट्टी हेतु स्वीकार्य नहीं होगा, यानी आपको प्रशिक्षण का जो पीरियड रहेगा दौरान रहने के दौरान, प्रशिक्षण ट्रेनिंग पर रहने के दौरान आपको HRA नहीं मिलेगा। मकान किराया भत्ते का जो आहरण है, किराए के भुगतान की प्रमाण, प्र, परमात्रा का, परमात्मा का विचार करते हुए आहरण किया जा सकता है और किराए की जो प्राप्ति की रसीद है वो आवश्यक नहीं है। आप यदि किराए के मकान में रहते हैं तो आपको HRA मिलेगा और आपको जो किराए की रसीद है वो अपने कार्यालय में जमा करवाने की ज़रूरत नहीं है। बात करते हैं पंद्रहवें मुख्य सिद्धांत की। यदि सरकारी कर्मचारी सरकारी आवास यानी सरकारी गवर्नमेंट क्वार्टर में रहता है तो मकान किराया भत्ता प्रदान नहीं किया जाएगा। जिन कर्मचारियों को सरकारी आवास उपलब्ध किया गया हो और जो महिला कर्मचारी सरकार द्वारा संचालित हॉस्टल में रह रही हो, जिन कर्मचारियों को स्वायत्त और अर्ध स्वायत्त संगठनों द्वारा संचालित आवास सब्सिडाइज दरों पर आवंटित किए गए हों, जो अधिकारी निरीक्षण क्वार्टरों में रह रहे हों, उन्हें किराया भत्ता स्वीकार्य नहीं होगा। अब बात करते हैं मकान किराया भत्ता के आहरण के लिए आवास न होने का प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने की शर्तों में छूट। यानी जब भी पाँच तीन दो हज़ार उन्नीस से पहले स्थिति ऐसी थी जब आप किसी स्टेशन पर ज्वाइन करते थे तो उस स्टेशन पर आपको जो सरकारी क्वार्टर उपलब्ध न होने का एक प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना पड़ता था। जब आपको वो प्रमाण पत्र प्रस्तुत हो जाता था तभी आपको एच आर ए इंटाइटल होता था। लेकिन दिनांक पाँच तीन दो हज़ार उन्नीस से संपदा निदेशालय द्वारा नियंत्रण साधारण पूल आवासिक जी पी आर ए के संबंध में के संबंधित मामलों में मकान किराया भत्ता के आहरण के लिए आवास न होने का प्रमाण प्रस्तुत करने की शर्तों में सभी स्थानों के लिए छूट प्रदान की गई की गई है। यानी पाँच तीन उन्नीस के बाद आपको आवास न होने का प्रमाण पत्र नहीं देना पड़ेगा और आपको एच आर ए डायरेक्ट एक सर्टिफिकेट प्रस्तुत कर कर आपको एच आर ए मिलता रहेगा। अब बात करते हैं आवास लेने के इनकार की स्थिति में आपके क्या रहेगा। आवंटित आवास स्वीकार न करके करने के कारण जिस अवधि हेतु आवास आवंटन करने पर रोक लगाई हो उस अवधि में मकान किराया भत्ता स्वीकार्य नहीं होगा, यानी आपको एच आर ए नहीं मिलेगा यदि आप आवास लेने से इनकार कर देंगे। अब बात करते हैं आवास का अभ्यपरण। मकान किराया भत्ता यदि अन्यथा स्वीकार हो ऐसे अभ्यपरण की तारीख से देय होगा। मकान किराया भत्ता रोकने की तारीख, मकान का कब्जा लेने की तारीख अथवा आवंटन की तारीख के आठवें दिन से जो भी पहले हो, यदि आवास लेने से इनकार किया गया हो तो आवंटन की तारीख से आपको जो आपका मकान किराया भत्ता है एच आर ए रोक दिया जाएगा। सपोज करो आपका मकान आपको सरकारी क्वार्टर मिल जाता है, यदि आप उस सरकारी क्वार्टर को जिस अलॉटमेंट आपकी डेट है और अलॉटमेंट के बाद आपको आठ या दस दिन का समय दिया जाता है कि आप इस जो क्वार्टर है इसको टेक ओवर कर लें, और जब आपको आवंटन की तारीख है उसके आठवें दिन से के बाद आपका एच आर ए रोक दिया जाता है, या आप जिस दिन से उस क्वार्टर में रहना शुरू कर देते हैं और अपना टेक ओवर ले लेते हैं उस दिन से आपका एच आर ए रोक दिया जाएगा। अब बात करते हैं ट्रांसफ़र, आप ट्रांसफ़र पर आपको किस स्थिति में HRA मिलता है? यदि पुराने स्टेशन पर सरकारी आवास सामान्य दंडिक बाजार किराए पर रखा हो तो नए स्टेशन पर केवल आठ महीने के लिए स्वीकार्य होगा। और जो ट्रांसफ़र का दूसरा नियम है, ऐसे कर्मचारियों के लिए मकान किराया भत्ता स्वीकार्य होगा जिनके पास पिछले स्टेशन पर सरकारी अवकाश नहीं था। यदि वे परिवार को पुराने स्टेशन पर छोड़ते हैं और नए स्टेशन पर उन्हें सरकारी अवकाश आवंटित नहीं किया हो तो उनको HRA के रूप में मिलता रहेगा। अब बात करते हैं इक्कीसवें जो मूल पॉइंट है, अपने स्वामित्व के अवकाश वाले कार्मिक, जिन कर्मचारियों के पास अपना आवास है, अपना मकान है, उनकी स्थिति में क्या रहेगा? स्वयं अपनी, स्वयं या अपनी पत्नी, बच्चों, पिता या माता के स्वामित्व वाले मकान पर रहने वाले कर्मचारी को मकान किराया भत्ता स्वीकार्य होगा। यह उस स्थिति में भी स्वीकार्य होगा जब उसका अपने स्वामित्व का मकान हो लेकिन वह किराए के मकान में रह रहा हो, तो भी इन दोनों कंडीशन में भी HRA मिलेगा। किराया मुक्त आवास में किसी के साथ रहना, यानी आप गवर्नमेंट सर्वेंट, कोई गवर्नमेंट सर्वेंट है और उसको सर्वेंट क्वार्टर मिला है, सरकारी क्वार्टर मिला है, यदि आप उसके साथ रहते हैं तो आपको क्या स्थिति रहेगी? यदि सरकारी कर्मचारी किसी अन्य कर्मचारी को आवंटित किराया मुक्त आवास में उसके साथ रह रहा हो तो मकान किराया भत्ता स्वीकार्य नहीं होगा। अब बात करते हैं तेईसवें मूल सिद्धांत की। रिश्तेदार को आवंटित अवकाश में रहने, यदि आपको कोई रिश्तेदार है उसको सरकारी क्वार्टर अलॉट रखा है तो उस स्थिति में क्या रहेगा? यदि कोई सरकारी कर्मचारी केंद्र सरकार, स्वायत्त निकाय, सरकारी क्षेत्र के उपक्रम अथवा अर्ध सरकारी संगठन अथवा नगरपालिका, पतन न्यास, राष्ट्रीयकृत बैंक, जीवन बीमा निगम आदि द्वारा उसके माता पिता, पुत्र पुत्री को आवंटित किए गए आवास में रहता है तो उसे मकान किराया भत्ता स्वीकार्य नहीं होगा। इस कंडीशन में भी HRA नहीं मिलेगा। अब बात करते हैं मकान किराया भत्ता दे नहीं है यदि उसकी पत्नी उसके पति, सपोज करो किसी कर्मचारी की पत्नी या कर्मचारी का पति को उसके स्टेशन पर केंद्र सरकार या राज्य सरकार, स्वायत्त सरकारी निकाय अथवा सरकारी शासकीय संगठन, नगरपालिका, पतन न्यास आदि द्वारा अवकाश आवंटित दिया गया हो तो भले ही वह उस आवास में रहती हो या रहता हो तो उसके द्वारा किराए पर लिए गए घर में अलग से रहता हो तो उसको मकान किराया भत्ता नहीं मिलेगा। यानी पति पत्नी को दोनों, सपोज करो पति या पत्नी एक ही स्टेशन पर काम करते हैं और किसी दोनों में से किसी एक को क्वार्टर मिल रखा है तो उसके उस स्थिति में भी दोनों को HRA नहीं मिलेगा। अब बात करते हैं एक और महत्वपूर्ण पॉइंट है, यदि पति पत्नी एक ही स्टेशन पर काम करते हैं और दोनों के पास सरकारी क्वार्टर नहीं है और अपना एक मकान है, उसके बदले में दोनों कर्मचारियों को, पति या पत्नी दोनों को HRA मिलेगा। इस प्रकार ये HRA से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण नियम थे जो कि आपने इस वीडियो के माध्यम से सुने और इनको आपने नोट भी किया होगा और उम्मीद है कि आपको इससे संबंधित आपको बहुत ही महत्वपूर्ण सूचनाएं मिली होंगी। इस प्रकार की नई नई सूचना जानने के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक व शेयर करें। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद।